Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक नॉलेजेबल वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान के मशहूर यूट्यूबर Sohaib Chaudhary को, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील हम सबकी चहेती Nazia इलाही खान जी, जो कि बात करेंगी हमारे प्यारे देश भारत के ऊपर, इंडिया इसराइल की दोस्ती पे और खासकर ईरान पे, जो थोड़े दिन पहले भारत को आंखें दिखा रहा था और आज भारत से मदद की भीख मांग रहा है। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
सके। इस टाइम पूरी दुनिया बात कर रही है इसराइल, ईरान, इसराइल, लबनान और जो भी इस टाइम जंग की सिचुएशन है उसके ऊपर। लेकिन ऐसी सिचुएशन में ईरान ने हेल्प मांग ली है इंडिया से। मैं आप लोगों को बताता चलूं, कुछ लोगों को वैसे भी पता होगा लेकिन कुछ लोगों को नहीं पता तो बताता चलूं, ये वही ईरान है जिसने अब से कुछ ही दिनों पहले, कुछ ही हफ्तों पहले इंडिया को गजा से कंपेयर किया था कि भाई इंडिया में भी गजा जैसी सिचुएशन है। एक टाइम पे क्रिटिसाइज करना और फिर कुछ ही दिनों बाद इंडिया से हेल्प मांगना, ऐसी क्या नौबत आ पहुंची कि पाकिस्तान को हेल्प का नहीं बोला, सऊदी अरेबिया को हेल्प का नहीं बोला, लेकिन इंडिया को हेल्प का बोल दिया गया। इसके ऊपर बात करेंगे। फिर यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी को उन्होंने इसराइल की तरफ से जो सा वो क्रिटिसाइजिज्म का सामना करना पड़ा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। Nazia इलाही खान हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम Nazia जी, कैसी हैं आप?
नमस्कार, वंदे मातरम, भारत माता की जय, वालेकुम अस्सलाम। बहुत अच्छी हूँ, बड़ी जबरदस्त हूँ।
Nazia जी क्या कहना चाहेंगी, इस टाइम ईरान इंडिया से हेल्प मांग रहा है और इंडिया का क्या रिएक्शन है, क्या रिस्पांस है या क्या रिस्पांस होना चाहिए?
कुछ कुछ वक्त पहले मालदीव्स ने भी बहुत खरी खोटी कही थी भारत को और फिर घुटने पर अ, उतरना पड़ा। और मैंने ही आपके साथ ये बात कहा था कि कुछ दिन में आप देखिएगा कि मालदीव्स जो है और मालदीव्स की जो सरकार है वो घुटने पर बैठी रहेगी। उसके बाद बांग्लादेश का हुआ था। बांग्लादेश के जो टेम्परेरी जो वजीर आजम है, अब वो भी भारत आने के लिए बहुत गुजारिश कर रहे हैं और मोदी जी के साथ बैठने की बड़ी गुजारिश कर रहे हैं। उसके बाद हमने कतर का देखा, मैंने उस पर भी कह दिया था पाकिस्तान चैनल्स वालों को कि भाई हमारे जो पूर्व नेवी हैं वो पूरी इज्जत के साथ भारत आएंगे, और उसके बाद फिर बुला करके मोदी जी को सरमत्थे और पलकों पर भी बैठा दिया गया। तो ठीक उसी तरीके से ईरान भी भारत से अब मदद मांग रहा है। अब लेकिन थोड़ा सा हम लोगों को चीजों को डिटेल्स में समझना पड़ेगा। कभी इस्माइल हानिया मर रहा है, कभी हसन नसरुल्लाह जो है वो बम से चीथड़ों में फट जा रहा है।
ठीक है।
पूरी दुनिया आतंकी पूरी दुनिया के आतंकी मुस्लिम, आतंकी सोच रखने वाले मुस्लिम, आतंकी सोच का समर्थन करने वाले मुस्लिम, खुद को सुपीरियर समझने वाले मुस्लिम, खुद के अंदर डिक्टेटरशिप रखने वाले मुस्लिम के मुंह पर जोरदार तमाचा इजराइल अकेला मार रहा है। टेरर, टेररिस्ट, टेररिज्म ऑर्गेनाइजेशन को कूटने का मौका अमेरिका और इजराइल ढूंढ ही रहा था, ढूंढ ही रहा था। और जब अब कुटाई भरपेट हो रही है तो लीजिए, चलिए आइए विक्टिम कार्ड खेल लीजिए, खेल लीजिए विक्टिम कार्ड। और ये तो मुसलमानों का जन्म सिद्ध अधिकार है भाई कि पहले तो छेड़ते हैं और जब उनको उनको छोड़ा नहीं जाता तो वो विक्टिम कार्ड खेलने के लिए खड़े हो जाते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि भारत से ईरान जो मदद मांगा है, तो भारत के हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री ने इस बात को पहले ही क्लियर किया हुआ है, zero tolerance terrorism, terrorist, terrorist organisation को कभी भी, कभी भी, किसी भी हाल में आदरणीय प्रधानमंत्री ना समर्थन कर सकते हैं, ना सपोर्ट कर सकते हैं। और अगर उसको खत्म किया जा रहा है तो सामने वाले को वो रोकेंगे भी नहीं कि रुक जाओ, मत मारो टेररिस्टों को। ऐसा तो हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री कभी नहीं कर सकते। वन अर्थ वन फैमिली का नारा देने वाले और टेररिज्म के खिलाफ प्रखर होकर के सबके सामने अपनी बात को रखने वाले आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी कभी भी ईरान के इन हरकतों में उनका साथ तो नहीं देने वाले, ये मैं बड़ी जिम्मेदारी से कह रही हूं। अब अब आती है बात कि हसन नसरुल्लाह के चीथड़ों में उड़ जाने के बाद क्या जरूरत थी ईरान को 200 मिसाइल फायर करने की? क्या जरूरत थी? मात्र आपका 28 घंटे पहले की बात है ना, हम जो अभी डिस्कस कर रहे हैं।
जी, बिल्कुल ऐसा ही है।
28 घंटे 28 घंटे पहले इजराइल ने, इजराइल के ऊपर ईरान ने 200 missile, air strike missile fire किया। अब सबसे पहले यह समझना जरूरी है, जो जियोपॉलिटिक्स पर काम करते हैं या जो जियोपॉलिटिक्स को जो बच्चे समझते हैं या जो पढ़ते हैं, उनको सबसे पहले हमारे फी सबीलिल्लाह के नारे पर जो जिहाद किया जाता है, उनको भी ये समझना जरूरी है कि क्या ईरान से आने वाला मिसाइल इजराइल बर्दाश्त कर सकता है, क्या अपने आप को बचा सकता है, या आ, ईरान से ना ना अब ना भेज करके, क्योंकि अब यूनाइटेड नेशन में और भारत से ईरान क्योंकि अब मदद मांग रहा है, विक्टिम कार्ड खेल रहा है, तो क्या ईरान वाकई में चेंज हो रहा है? अपने टेररिस्ट माइंड को क्या वो वाकई में चेंज कर ले रहा है? क्या वो सीरिया का मदद नहीं लेगा? क्या वो सीरिया से इजराइल पर एयर स्ट्राइक नहीं करवाएगा? क्या वो सीरिया से इजराइल पर मिसाइल नहीं फेंकवाएगा?
अब ये भी सवाल उठता है कि क्या सीरिया से ईरान के पास इतनी पावर है और ऐसे ऐसे मिसाइल्स हैं जो वो सीरिया से ईरान पर ईरान ईरान वाले इसराइल पर फेंकवा सकते हैं?
Nazia जी, लेकिन लेकिन इधर ये भी एक चीज देखने वाली है ना, आपने बोला कि भाई इंडिया ईरान की हेल्प नहीं करेगा, लेकिन देखा जाए तो रशिया जो कि इंडिया का बहुत क्लोज फ्रेंड है, मतलब पूरी दुनिया इस चीज को समझती है कि भाई इंडिया और रिले- रशिया के रिलेशन बहुत बेहतर है।
हाँ है।
रशिया भी तो ईरान को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, बल्कि डायरेक्टली मैं कहूँगा सपोर्ट करता नजर आ रहा है, फलस्तीन को सपोर्ट करता नजर आ रहा है। तो आपको नहीं लगता कि कल को अगर ईरान की अ, बात नहीं मानी जाएगी इंडिया की तरफ से, तो रशिया रिक्वेस्ट कर देगा कि भाई हमें हमें हेल्प की जरूरत है और पूरे खित्ते में अमन के लिए आ, इंडिया की हेल्प की जरूरत है, तो इंडिया फिर कहीं ना कहीं इन्वॉल्व होगा, या इंडिया चले पीस के लिए, रिलेशन बेहतर करने के लिए या जंग को रुकवाने के लिए अपना रोल जरूर प्ले करेगा। मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं एट the end India को इन्वॉल्व होना पड़ेगा, चाहे वो जंग रुकवाने के लिए ही इन्वॉल्व होना पड़े। ये मेरी ओपिनियन है, मैं गलत भी हो सकता हूँ।
मैं सबसे पहले पाकिस्तान और सभी आतंकी सोच वालों को इसराइल के पावर के बारे में बता देना चाहती हूँ, क्योंकि मेरी बात अधूरी रह गई थी।
जी जी।
क्या इसराइल खुद को बचा पाएगा, चाहे ईरान सीरिया से मिसाइल फायर करवाए या ईरान से खुद ही बैठे बैठे ईरान फायर करवाए? हाँ, इसराइल बचा लेगा। इसराइल के पास 98% कैपेसिटी है, क्रेडिबिलिटी है, कैपेबिलिटी है अपने आप को सेव करने की। एयर डिफेंस कवर एरो थ्री का नाम सुना होगा पाकिस्तान, जो इसराइल के पास बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग पावर है।
हम्म।
डेविड स्लिंग किसी भी तरीके का एयर स्ट्राइक और मिसाइल चुटकियों में रोक देता है, जो इसराइल के पास ही सिर्फ है। आयरन डोम, इसका भी बात, इसका भी नाम सुना ही होगा। ये भी इतना पावरफुल इसराइल के पास है कि किसी भी तरीके का कोई भी एयर स्ट्राइक या किसी भी तरीके का कोई भी मिसाइल आएगा और छोटे से छोटा या बड़े से बड़ा एयर स्ट्राइक हो, उसको सेकंड में रोकता है।
हम्म।
तो इसराइल को इस बात की चिंता नहीं है कि सीरिया से मुझे मिसाइल फेंके जाएंगे या ईरान को डायरेक्ट फिर से फेंकेगा। वो खुद को सेव कर लेगा और जिस जिस एरिया पर ये एयर स्ट्राइक होने हो, होने का अंदेशा है, इसराइल ने उसको खाली भी करवा लिया है। वहां पर जितने भी सिविलियंस हैं, जो सिटीजन्स हैं, उन उसको उन्होंने साइड भी करवा लिया है। अब आती है बात कि आपने कहा कि जैसे रशिया और यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट में, ड्यूरिंग कॉन्फ्लिक्ट भारत के आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी गए और दोनों देश के प्रेसिडेंट से और प्राइम मिनिस्टर से मिल करके उन्होंने बहुत ही खूबसूरत बातचीत की, जिस पर अमेरिका ने भी आ, कहा कि ये एक सिर्फ मोदी जी ही हैं जो ड्यूरिंग कॉन्फ्लिक्ट चले जाते हैं और दोनों देशों से मिलकर के बात करते हैं। मिलोनी ने भी कहा, इटली की जो है वजीर आजम और बहुत सारे देश के लोगों ने आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी की तारीफ की। लेकिन बात फिर यहीं पर आ जाती है शोएब, जिसको मैं बहुत खूबसूरत अंदाज में आपको बता देना चाहती हूँ कि treaty, trade relation, bilateral relation जो भी ईरान से भारत का है या मिडल ईस्ट का है या वेस्टर्न कंट्रीज का है, ये एक आ, ये एक बिजनेस का मामला है। लेकिन जैसे आज शोएब ने मुझे रात में मैसेज किया कि इस मुद्दे पर हमें बात करनी है और नाजिया इलाही खान ने कहा कि हाँ ठीक है शोएब मैं बात करूंगी, लेकिन कल नाजिया इलाही खान को अगर ये इंफॉर्मेशन मिलता है कि शोएब चौधरी जो है वो जैश ए मोहम्मद का मेंबर है, तो क्या नाजिया इलाही खान आपको ब्लॉक करेगी या आपके मैसेज का रिप्लाई करेगी? पहले ये बताइए।
डेफिनेटली बिल्कुल ऐसे ही है, ब्लॉक ही किया जाएगा डेफिनेटली अगर ऐसा होता है। लेकिन देखें रशिया के मामले में मैं ये पूछना चा... हाँ, रशिया के मामले में ये पूछना चाह रहा था कि देखें रशिया और यूक्रेन के अगर कंफ्लिक्ट के दरमियान इंडियन प्राइम मिनिस्टर इन्वॉल्व हो सकते हैं, या दोनों कंट्रीज को ऐसा लगता है कि भाई ये इस टाइम ऐसा कंट्री है या ऐसा लीडर है जो हमारी हमारे दरमियान कुछ बेहतरी, कुछ रिलेशन बेहतर करवा सकता है, जंग रुकवा सकता है। तो ऐसे ही फलस्तीन के प्राइम मिनिस्टर से भी तो मिले इंडियन प्राइम मिनिस्टर, जो खबरें थी यूनाइटेड नेशंस में मिले, अपना यूएसए में मिले, फिर उसके अलावा इसराइल के साथ भी रिलेशन बेहतर है। तो आपको नहीं लगता कि कल को ये भी दोनों पार्टीज, ये भी दोनों कंट्रीज ऐसा चाहेंगे कि भाई इंडिया या इंडिया के प्राइम मिनिस्टर आए और जंग बंदी करवाएं?
देखिए, रशिया और यूक्रेन की जो लड़ाई है वो पावर की लड़ाई है और इजराइल की जो लड़ाई है वो सेल्फ आइडेंटिफिकेशन, वजूद की लड़ाई है। साढ़े चौदह सौ साल से यहूदियों को जिस हिसाब से मुसलमानों ने अत्याचारित किया है, एड़ियों से कुचला है, और एक कहीं ना कहीं इजराइल को अब ये प्रूफ करना पड़ेगा कि हमारे जितनी भी अल्हामी किताब है उसमें बनी इजराइल का जिक्र है, इसलिए मुसलमान किसी भी हाल में यहूदियों को खत्म नहीं कर सकते हैं। और ये इसकी लड़ाई है। रशिया यूक्रेन की जो लड़ाई है वो पावर की लड़ाई है, वो पोजीशन की लड़ाई है, कौन कितना पावरफुल है उसकी लड़ाई है। पर यहाँ फी सबीलिल्लाह जिहाद के नारे पर और नारे तकबीर के नारे पर और इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर जिस तरह से इजराइल की बहु बेटियों को नंगा किया गया है, जिस तरह से इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर नारे तकबीर के नारे पर रेप किया गया है, जिस तरह से इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर और नारे तकबीर के नारे पर तीन तीन माह के बच्चे को माइक्रोवेव में इजराइल के बच्चों को जलाया गया है, ये इजराइल के नेतन्याहू जी को भूलना भी नहीं चाहिए, क्योंकि एक बहुत खूबसूरत जो प्रधानमंत्री होता है, एक बहुत खूबसूरत आइडियल नेता जो होता है, एक एक नेता जो गार्जियन के तौर पर देश का होता है, वो अपने देश की सुरक्षा और अपने देश के नागरिक की सुरक्षा करने के लिए किसी भी स्ट्रीम पर अगर पहुंच जाए, किसी भी हद को क्रॉस करे, तो उसमें बुरा तो नहीं होता है।
उसमें बुरा तो नहीं होता।
Nazia जी लेकिन देखें क्वेश्चन,
अब आती है बात, अब आती है बात, let me complete, कि हाँ बिल्कुल बिल्कुल फिलिस्तीन को रिकॉग्नाइजेशन जो है वो अटल जी के नेतृत्व में भी हुआ, प्रणब मुखर्जी के नेतृत्व में भी हुआ और मोदी जी के नेतृत्व में भी फिलिस्तीन को रिकॉग्नाइजेशन बिल्कुल दिया जाता है, हम देते हैं। और मैं इस बात से बिल्कुल इनकार नहीं कर रही हूं, बिल्कुल इनकार नहीं कर रही हूं। लेकिन और अभी हालिया में इस क्वाड की मीटिंग में जिस हिसाब से फिलिस्तीन के से बातचीत हुई है हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री की, मैं उससे भी इनकार नहीं कर रही हूं। लेकिन मैं फिर मैं फिर यही कह रही हूं कि अगर अगर कोई देश टेररिस्ट टेररिज्म और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को हवा देगा, प्रोवोकेशन देगा, तो आदरणीय प्रधानमंत्री उससे नफरत करना भी बहुत अच्छे से जानते हैं।
मैं भी यही कहने वाला था।
अब बात आती है कि सात अक्टूबर 2023 को किसने पहल किया था? भाई बेचारे इजराइल वाले तो कॉन्सर्ट कर रहे थे, एक सिंगिंग और डांसिंग कॉन्सर्ट हो रहा था, वो तो अपनी दुनिया में मस्त थे, वो तो अपने आप में मस्त थे।
हम्म।
क्या जरूरत थी हमा, हमास और फलस्तीन को वहां पर एयर स्ट्राइक कर कर करके लाखों लोगों को मार डालने की और उन इजराइल की बहु बेटियों को न्यूड न्यूड परेड कराने की और बच्चों को माइक्रोवेव में जलाने की जरूरत क्या थी? अब जब हमास ने कर लिया इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर और फी सबीलिल्लाह जिहाद के नारे पर, तो उसके बाद जब रिएक्शन मिल रहा है एक्शन का, तो आप विक्टिम कार्ड क्यों खेल रहे हो? और एक चीज और मैं बोलना चाहूंगी शोएब, बहुत क्रिस्टल क्लियर बोलना चाहूंगी कि जिस हिसाब से ईरान हो, फिलिस्तीन हो, हमास हो, सीरिया हो, पाकिस्तान हो, जिसने जिसने भी फी सबीलिल्लाह जिहाद के नारे पर देश के जिस जिस कोने को भी बर्बाद करने की कोशिश की है, आज पाकिस्तान को देखिए, ये फी सबीलिल्लाह जिहाद का नारा आज पाकिस्तान को कब्रिस्तान बना चुका।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Nazia इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके से लेटेस्ट नॉलेजेबल और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।